बाद यहाँ पर आपका जो फ़ोन है वो खुल जाएगा और यहाँ पे आप अपना पैटर्न लगाएंगे तो ये फ़ोन आप देख सकते हैं खुल चुका है और यहाँ पे नेटवर्क भी अभी आ रहा है। और यहाँ पे एक काम और आपको करना है जो कि दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा ये एयरटेल का जो सिम कार्ड है इसमें PUK lock लग चुका है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसे खोल के पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ कि कैसे आपको अगर आपके नंबर में यहाँ पे PUK lock लग जाता है तो कैसे आपको खोलना है। तो यहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ेगी एक और डिवाइस की, जो कि हमारे पास एक और डिवाइस है, तो हम फिर इसकी मदद से निकालते हैं PUK code. उसके बाद मैं आपको इस डिवाइस को अनलॉक करके दिखाने वाला हूँ कि इस डिवाइस में जो PUK code लगा है उसे खोल दूंगा आसानी से और आपको पूरा प्रोसेस इस वीडियो के अंदर मैं दिखाने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आपके नंबर में यहाँ पे PUK code लग जाता है ना, तो फिर आपको एक अलग से डिवाइस ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे PUK code निकालना पड़ता है जो कि कंपनी के तरफ से निकालना पड़ता है। तो यहाँ पे हमारा एयरटेल का नंबर है तो हमें एयरटेल के कस्टमर केयर से निकालना पड़ेगा या फिर एयरटेल का एक यूएसडी कोड है उससे निकालना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम PUK code निकालते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला डिवाइस है दूसरा, जिसमें यहाँ पे दूसरा एयरटेल का नंबर है। यहाँ पे हमें अपने फ्रेंड या फैमिली मेम्बर का मोबाइल फ़ोन ले लेना है जिसमें यहाँ पे एयरटेल का नंबर लगा हो। तो उसके बाद आपको डायलर पैड को ओपन करना है और उसके बाद यहाँ पे लिखना है star one two one star five one hash. उसके बाद आपको कॉल कर देना है और कॉल करना है एयरटेल वाले नंबर से। फिर उसके बाद जैसे ही आप कॉल कर देंगे तो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगा, इसको आपको ओके क्लिक कर देना है और उसके बाद आपके सामने एक और नोटिफिकेशन अभी आएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको तीसरे नंबर पे PUK का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे थ्री टाइप कर देना है और थ्री टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जिसमें लिखा है PUK for others, PUK for self. तो हमारा ये दूसरा नंबर है, तो यहाँ पे हमारे दूसरे नंबर के लिए हमें PUK code चाहिए, तो हमें सबसे पहले यहाँ पे नंबर वन टाइप करना है। उसके बाद एक टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर देना होगा। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले फ़ोन का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए हम मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपने जब वो सिम कार्ड लिया था तो जो डॉक्यूमेंट आपने उस सिम पे लगाया था उसमें जो डीओबी है ना, आपका जो डीओबी है जो आधार कार्ड पे या फिर निर्वाचन कार्ड पे है, वो आपको यहाँ पे डालना होगा। जो भी डॉक्यूमेंट आपने दिया था सिम लेने के समय उसी डॉक्यूमेंट से देखकर वो आपको यहाँ पे डीओबी डाल देना है। हमने यहाँ पे डीओबी एंटर कर लिया, अब यहाँ पे सेंड पे क्लिक करते हैं। फाइनली दोस्तों हमारे पास PUK code आ चुका है हमारे इस वाले फ़ोन के लिए। तो चलिए हम इस वाले PUK code को इस वाले फ़ोन में डालते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। यहाँ हमने यहाँ पे PUK code को इस वाले फ़ोन में डाल दिया। अब यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आया है। तो इंटर न्यू पिन कह रहा है, तो यहाँ पे आपको डाल देना है वन टू थ्री फोर। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है और फिर एक बार कंफर्म कर देना है पिन को। फिर यहाँ पे आपको वन टू थ्री फोर पे क्लिक करना है और फिर ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो फ़ोन है वो खुल जाएगा और यहाँ पे आप अपना पैटर्न लगाएंगे तो ये फ़ोन आप देख सकते हैं खुल चुका है और यहाँ पे नेटवर्क भी अभी आ रहा है। और यहाँ पे एक काम और आपको करना है जो कि ये कि आपको सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी में जाना है और सिक्योरिटी में जाने के बाद आपको यहाँ पर सिम कार्ड लॉक पे आना है। और उसके बाद यहाँ पे हमारे एयरटेल वाले नंबर पे PUK code लगा था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉक सिम कार्ड जो है वो ऑन है, तो आपको इसको ऑफ करना है और यहाँ पे फिर से वन टू थ्री फोर टाइप करना है, फिर ओके क्लिक कर देना है। उसके बाद ये जब बंद हो जाएगा ना तो आपके नंबर में यहाँ पे अब PUK lock जो है वो हट चुका है पूरी तरह से। अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आपका PUK lock हटा या फिर नहीं। और इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे किसी नए वीडियो के साथ। Till then good bye.